किसान आंदुलन में घुसे लोगों पर F.I.R तरस हो की जी हाँ, CPI नेताओं की शिकायत पर पुलिस ने दर्ज किया है मामला पांडव थाना पुलिस आरोपी की तलाश में जूट गई है दिली में किसानों के समर्थन में गौलिर के पूलबाग मैदान पर पिछले 31 दिनों से चल रहे आंदुलन में रविवार को हंगामा करने वाले उपद्रवियों के खिलाफ पुलिस ने CPI नेताओं की शिकायत पर मामला दर्ज कर लिया है आपको बता दे कि यह उपद्रवियों ने पहले मंच पर कबजा करने का प्रियास किया था और जब वे सफल नहीं हुए तो मारपीड भी की थी साथी मंच के पास लगे पोस्टर बेनर फार दिये गए और किसानों का नैतरत्व कर रहे माकपा नेता पर अखिलेश यादों ने आरोप लगाया है कि यह हमला करने वाले स्वयम सेवक संग के कारे करता है और जिसमें जावतल लोग चहरे पर केसरिया साफा बांदे हुए थे और साथ ही में हंगामे के बाद फूल बाग पर किसान आंदोलन इस्थाल पर फोर्स तैनात कर दिया गया था साथ ही पुलिस ने उप्रवियों के खिलाव मामला दर्स कर लिया है सरे इपिये मामला पंजीवद दिवर क्या है यह CPI के निर्दिशन में CPI पार्टी के उसमें एक धरना पर दर्शन किसान लोगों का चला था फूल बाग पे विगत 30-30 दिन से तो आज दोपैन में करीब 4 वजे के आसपास कुछ लोग आए थे और महा पर गाली गनोच और बैनर बगएरा तोड़ फोड़ फाड़े हैं तो इस सम्मध में इनकी पार्टी की तरफ से एफायर हुई है CPI की तरफ से तो प्रकण पंजीवद दिवर भी विषना में लिया गया संख्या कितनी इना है? वाइस ऑफ राइड के लिए ग्वालेट से सागर शर्मा की रिपोर्ट